Hello friends, I hope you are all doing good. Theme seven के वीडियो फोर में आपका स्वागत है। अब इस वीडियो में हम लोग समझेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि subversion with respect to regionalism tendency in the case of Punjab. Friends, जब हम पंजाब की बात करते हैं तो एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखने का ये है कि जो खालिस्तान का जो पूरा इशू पंजाब में देखने को मिला उसको दो तरीके होते हैं देखने के। एक है कि हिस्टोरिकल पार्ट, एक है उसको Internal Security का पार्ट। हम Internal Security के पर्सपेक्टिव से नहीं देख रहे because we are not doing Internal Security, वो हम लोग ऑलरेडी एक Unacademy के कोर्स पे कर चुके हैं। हम लोग यहाँ पर ये समझेंगे कि जो हिस्टोरिकली ये सबवर्सिव Regionalism है पंजाब में, ये आया कैसे और क्यों हुआ और इसको टैकल कैसे किया गया। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली बात ये है कि जनरली स्पीकिंग जब हम पंजाब को देखते हैं और पंजाब में जब हम एक तरीके का क्राइसिस सिचुएशन देखते हैं तो एक कॉमन पॉइंट लोगों के दिमाग में आता है कि भाई पंजाब में तो जो प्रॉब्लम हुई वो खालिस्तान की थी, और खालिस्तान की प्रॉब्लम अगर किसी से भी पूछो तो वो बोलते हैं कि वो हाँ सेवेंटीज़ एटीज़ में स्टार्ट हुई। फ्रेंड्स, बट इसके पीछे की जो स्टोरी है कि ये सेवेंटीज़ एटीज़ की ही प्रॉब्लम थी, answer is no. In fact it's very surprising to know कि ये जो पूरी प्रॉब्लम खालिस्तान की स्टार्ट हुई, इसके जो जेनेसिस है और इसका जो ओरिजिन है that can be traced back to the British era of Punjab. तो फ्रेंड्स, ब्रिटिश एरा के दौरान क्या होता क्या था कि जो पंजाब है वो पहले तो महाराजा रंजीत सिंह के कंट्रोल में था, बट महाराजा रंजीत सिंह के कंट्रोल से पहले अगर हम पंजाब को थोड़ा सा और पहले जाएं गुरु गोबिंद सिंह के टाइम पे, तो गुरु गोबिंद सिंह ने जो है उन्होंने जो टेंथ गुरु थे सिक्स के, उन्होंने अपने टाइम पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट एक अनाउंसमेंट की और उन्होंने कहा कि भाई मेरी डेथ के बाद कोई सिखिज़्म में एक लिविंग गुरु नहीं होगा। तो लिविंग गुरु नहीं होगा, उन्होंने कहा कि जो सिखों का एक तरीके का जो है गुरु होगा that will be the guiding spirit and that guiding spirit will be the Guru Granth Sahib. तो उन्होंने ये बात बोली कि भाई लिविंग गुरु जो है वो एक ह्यूमन शेप और ह्यूमन फॉर्म अब नहीं ले सकता। पहली चीज़ तो ये थी। दूसरा फ्रेंड, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पंजाब के केस में ये भी है कि गुरु गोबिंद सिंह ने एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट को एम्फोसाइज किया था कि सिख एक ट्रू सिख वो है जो एक केशधारी सिख है, यानी कि जो केश को फॉलो करता है और जो सिखिज़्म के टेनेट्स उन्होंने बताए उसको फॉलो करता है। अब जब उनकी डेथ हुई गुरु गोबिंद सिंह जी की और उसके बाद एक तरीके से जो पूरा पंजाब था वो रंजीत सिंह वगैरह के टाइम पे कंट्रोल में आया, तो कहीं ना कहीं रंजीत सिंह के दौरान पंजाब में मॉरल डिग्रेडेशन सोसाइटी का बहुत हुआ। और ये मॉरल डिग्रेडेशन इस कारण से हुआ क्योंकि रंजीत सिंह का एक एब्सोल्यूटिस्ट रेजीम था और उस एब्सोल्यूटिस्ट रेजीम में एक तरीके से कहीं ना कहीं पूरे पंजाब में हमने ये चीज़ देखी कि सोसाइटी में सिखिज़्म के जो टेनेट्स थे गुरु गोबिंद सिंह ने बोले थे उनकी वजह से थोड़े से डिवियंसेस दिखे। और जब वो डिवियंसेस दिखे तो उस समय कई काउंटर मूवमेंट स्टार्ट हुई and most of these counter movements try to bring the Sikhs back to the Sikh tenets of Guru Gobind Singh. इसी दौरान एक निरंकारी मूवमेंट स्टार्ट हुई थी। निरंकारीज जो थे उन्होंने ये बात बोली बार बार कि भाई देखिए हमारे को ट्रू सिखिज़्म को फॉलो करना चाहिए। लेकिन निरंकारी सेक्ट में जो एक तरीके से प्रॉब्लम बाद में जाके आई, जिसको बहुत ज़्यादा डिटेल में हमें नहीं पढ़ना है because we try to do that in Internal Security, बट एक बाद में जाके जो उनके साथ प्रॉब्लम आई वो ये आई कि उन्होंने एक लिविंग गुरु का कॉन्सेप्ट बोलना शुरू कर दिया। तो उन्होंने ये बात बोलनी शुरू कर दी कि भाई देखिए जो सिख हैं और जो सिखों को गाइड करने के लिए निरंकारी कम्युनिटी बनी है, जो सिखिज़म को ओरिजिनल ट्रू सिखिज़म के पाथ पे फॉलो करवा के लाना चाहती है, वो एक तरीके से ऐसी मूवमेंट है जिसमें एक लिविंग गुरु होगा, एक आदमी होगा जो सिखों को गाइड करेगा। अब this is something obviously जो गुरु गोविंद सिंह के पॉइंट से बहुत अलग हो गई थी, because Guru Gobind Singh had always stated one thing कि there will be no living guru, the living guru will be your Guru Granth Sahib, which will be a holy text book to guide the spirits and guide the Sikh kingdom and all Sikhs all over the world. पर जब निरंकारियों ने ये बात बोली तो ऑब्वियस ही बात है कि आप देखिए कि एक seed of clash between the Nirankaris and also the Sikhs was laid down during this particular time period. Second problem ये हुई फ्रेंड्स कि जब रंजीत सिंह की डेथ होती है तो रंजीत सिंह की डेथ के बाद ब्रिटिशर्स जब एक तरीके से पूरे सिख एम्पायर को कंट्रोल करते हैं तो उनको दो चीज़ें समझ आ जाती हैं। पहली चीज़ उनको ये समझ आ जाती है कि सिख एम्पायर जो रंजीत सिंह के दौरान था वो एक हेट्रोजीनस सोसाइटी थी जहाँ पर हिंदूज भी थे और सिख्स भी थे और वो एक तरीके से कोएग्जिस्ट करते थे, पर ऑब्वियसली बात है कि सिखों की मेजॉरिटी थी। तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि ऑब्वियसली बात है वो मेजॉरिटेरियन प्रिंसिपल को और उस मेजॉरिटी टेंडेंसी जो पूरी सोसाइटी में थी ऑफ सिख की, उसको डिस्टर्ब नहीं किया। तो उन्होंने सिखों को प्रिविलेज देने शुरू कर दिए, उनको आर्मी में प्रिविलेजेस दिए, एक आर्मी में सेपरेट रेजिमेंट बनाया, सिखों को लैंडलॉर्ड क्लास बनाना शुरू किया, सिखों को लैंड के राइट्स देने शुरू किए। तो जैसे जैसे ब्रिटिशर्स ने सिखों को प्रिविलेज दिया, इसकी वजह से क्या हुआ कि सोसाइटी में एक सेकंड सीड ले डाउन हो गया, और वो ये था कि जो हिंदूज़ थे वो बहुत सारे अलाइनेट होने लग गए। तो हिंदूज़ जो पंजाब में रहते थे उनके अंदर एक फीलिंग आने लग गई कि भाई हमारे सामने सिखों को एक अनड्यू प्रिविलेज दिया जा रहा है, और इसकी वजह से कहीं ना कहीं हम जो देख रहे हैं वो ये है कि एक तरीके से जो सोसाइटी है उसमें इनइक्वालिटी को not only foster किया जा रहा है बट नर्चर किया जा रहा है डेलिबरेटली थ्रू स्टेट पॉलिसी। तो ये दूसरी टेंडेंसी थी। अच्छा, तीसरा इशू ब्रिटिशर्स के दौरान ये हुआ फ्रेंड्स कि जो गुरुद्वारास थे सिखों के, वो gurdwaras were mostly initially under the control of mahants, और जो ये महंत होते थे ये basically some of them were basically also Sahajdhari Sikhs. Sahajdhari Sikh और केशधारी सिख में ये फ़र्क होता है कि Sahajdhari Sikhs were slow adopters, slow adopters to the path of Sikhism. देखिए, nobody was born a Sikh at that time when Guru Gobind Singh ji had conceptualised Sikhism. तो उन्होंने ये बात बोली थी कि आप अगर सिख के सिखिज्म के टेनेट्स को फॉलो करते हो और इंस्टेंटली फॉलो करते हो तो you will be designated as a Sikh. पर कई लोगों ने पंजाब में वो इंस्टेंटली फॉलो नहीं किया, some of them were slow adopters. तो वो जो स्लो अडॉप्टर्स थे जिन्होंने पहले केश रखे फिर उन्होंने उसके बाद बाकी टेनेट्स को फॉलो किया, so they were called Sahajdhari Sikhs. And some of these Sahajdhari Sikhs were also Mahants because they were relatively pretty powerful at that time.
तो सिखों के जो गुरुद्वारे थे they were under the control of these mahants and majority of these mahants, because इनके पास गुरुद्वारों का कंट्रोल था और गुरुद्वारों में दान का कल्चर होता है, गुल्लक होती है, गुल्लक में भगवान के आगे लोग सजदा करके पैसा चढ़ाते हैं, तो ये महंस के बीच में बहुत सारी करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस होती थी। और मैंने आपको अभी बताया कि रंजीत सिंह के दौरान सिख किंगडम में मॉरल डिग्रेडेशन काफ़ी था और ये मॉरल डिग्रेडेशन एक तरीके से महंस में भी देखने को मिला। तो this is something which was not acceptable to the larger Sikh community जो कि केशधारी सिख्स थे। तो थर्ड सीड यहाँ पर अब आप ध्यान से देखिए कि वो ये ले डाउन किया गया कि जो केशधारी सिख्स थे उन्होंने बोला कि भाई why should the Sahajdhari Sikhs and why should these mahants have control over the Sikh gurdwaras when they do not even follow the principles and the tenets of Sikhism, which was so absolutely right. तो इसको काउंटर करने के लिए अकाली दल एक पार्टी बनी और अकाली दल पार्टी ने एक गुरुद्वारा मूवमेंट स्टार्ट किया और वो गुरुद्वारा मूवमेंट के साथ साथ उसने गुरुद्वारे के कंट्रोल को हासिल किया। अब वो मॉडर्न इंडिया के एस्पेक्ट में कि वो सिख गुरुद्वारा एक्ट पास हुआ and all that stuff, we don't need to go into that, but what we are looking at is the larger thought process. So Sikh Gurdwara act pass होने के बाद क्या हुआ कि केशधारी सिखों को ही एक तरीके से मौका दिया गया गुरुद्वारों के कंट्रोल का, and that is how the Akali Dal began to dominate the gurdwaras. And आज की डेट तक अकाली दल का एक स्ट्रॉन्ग होल्ड है गुरुद्वारा पॉलिटिक्स में पूरे पंजाब में and rest of the India, जहाँ पर एक तरीके से बाकी जगहों पर भी सिख के हिस्टोरिकल गुरुद्वारे हैं। अब आपको एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट फ्रेंड समझनी है कि यहाँ पर अब आप देखें तो ब्रिटिशर्स जब इंडिया में थे तो उनके दौरान तीन बड़ी प्रॉब्लम्स हुई। एक प्रॉब्लम ये हुई कि केशधारी सहजधारी सिख्स का एक डिवीज़न था। दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम हुई कि भाई सिखों के अंदर एक इनइक्वालिटी भर दी गई, ये कह के कि भाई देखो जो हिंदूज हैं उनको एलाइनेट कर दिया गया और सिखों को प्रिविलेजेस देते गए देते गए देते गए। अब जो सिखों को काफ़ी सारों को प्रिविलेजेस मिल रहे थे ब्रिटिशर्स की तरफ से, many of those Sikhs began to join the Indian National Congress also. So Indian National Congress में एक एलिटिस्ट सिख एलिमेंट ज्वाइन करने लग गया, जिसमें कि ये सारे महाराजा आ गए और all these small small area के महाराजा, Maharaja of Patiala, Maharaja of Batala and all these Phagwara and all these regions जो थे, ये सारे धीरे धीरे करके इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ जुड़ने लग गए जब नेशनल मूवमेंट चल रहा था। पर अभी हमने देखा कि नाइनटीन ट्वेंटीज़ में अकाली दल भी आई। Akali Dal was initially more concerned about the gurdwara politics, but then gurdwara politics के दौरान उसको ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि देखिए सिख सोसाइटी जो है वो बटी हुई है, उसमें जो अपर कास्ट वाले और अपर कास्ट वाले यानी कि मतलब जो रिचर क्लास वाले सिख्स हैं वो एक तरीके से ऑलरेडी कांग्रेस के साथ जुड़ रखे हैं। तो जो मिडल एंड लोअर क्लास वाले सिख्स हैं वो मिडल और लोअर क्लास वाले सिखों को अकाली दल ने जोड़ना शुरू किया। तो अकाली दल ने अपना एक अलग एक टाइप का ऑफ मास मोबिलाइजेशन शुरू किया। तो यहाँ पर अकाली दल देखिए जो इनिशियली एक तरीके से गुरुद्वारे कंट्रोल्स के लिए आई थी, अब उसने अपना एक पॉलिटिकल एम्बिशन शुरू कर दिया, क्योंकि उसको लगा कि भाई जो मिडल और लोअर क्लास वाले सिख हैं एक तरीके से वो कहीं ना कहीं जो है उनको पॉलिटिकल एस्पिरेशन या पॉलिटिकल पावर का टेस्ट ब्रिटिशर्स के दौरान नहीं मिल रहा। तो अकाली दल ने एक पॉलिटिकल एम्बिशन पालना शुरू कर दिया। और फिर अकाली दल ने जब इंडिया इंडिपेंडेंट होने वाला था तो इस पॉलिटिकल एम्बिशन को नर्चर करने के लिए उसने एक सेपरेट पंजाबी सूबा, सूबा यानी कि प्रोविंस मांगने की कोशिश करनी शुरू करी और एक वो डिमांड रखा। और जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में अकाली दल के कई लीडर्स थे जो जाके हमारे इंडियन नेशनल मूवमेंट के जो लीडर्स, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के भी लीडर्स थे, उनको जाके मिल के उन्होंने बोला कि भाई हमारे को एक पंजाबी सूबा दिया जाए for Punjabi speaking people which will be called Khalistan. So Khalistan उन्होंने जो आइडिएट किया, ध्यान दीजिए, जो उन्होंने आइडिएट किया अकाली दल ने, वो एक खालिस्तान ऐसा था कि that was going to be a separate state for the Sikhs which was to be conceptualised under the Indian Union. उस टाइम पे कोई ऐसी टेंडेंसी इस शब्द को नहीं दी गई। तो जब खालिस्तान का शब्द नाइनटीन फोर्टीज़ फिफ्टीज़ में यूज़ किया गया अकाली दल की तरफ से, तो it was not a negative word जो आज की डेट में है। At that time it was basically a separate state for Sikhs that was envisaged under the Indian Union. पर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने एक तरीके से एक लिंग्विस्टिक प्रोविजन के बेसिस पे इनका डिमांड को रिजेक्ट किया, जिसकी वजह से सिख सेंटिमेंट काफ़ी हर्ट हुआ। लेकिन जब हम लोग इंडिपेंडेंट हुए फ्रेंड्स, तो पंजाब में स्थिति ये थी कि हिंदूज वर एलाइनेटेड, क्योंकि हिंदूज का एक सिस्टमैटिक एलाइनेशन किया था ब्रिटिशर्स ने। दूसरा, एक एलीट क्लास ऑफ सिख बन गए थे जो कांग्रेस से जुड़े हुए थे, जो मासेस से पूरे डिस्कनेक्टेड थे। और एक अकाली दल था जो एक तरीके से स्ट्रगल कर रहा था lower and middle class Sikhs को एक तरीके से जोड़ के उनके पॉलिटिकल एस्पिरेशंस को आर्टिकुलेट करने के लिए। तो मास बेस ज़्यादा अकाली दल के पास था। That is why after the independence, Akali Dal was one of the first parties to form a non-Congress government also in Punjab. So Akali Dal के पास क्योंकि मास बेस ज़्यादा था, तो as a result of which Akali Dal was able to basically mobilize people. पर अकाली दल का जो एक ड्रीम था कि एक separate state within the Indian Union अपने को मिले, वो नहीं मिला। इसीलिए जो पंजाब, हरियाणा और एक तरीके से जो है हिमाचल के थोड़े से रीजन, वो पेप्सू के एक अंडर पूरे मेंटेन करके वहाँ पर रखे गए, जो आपने पॉलिटी में भी पढ़ा होगा। लेकिन अब आप ये चीज़ को मत भूलिएगा कि इस दौरान भी जब ये चीज़ें चल रही थी, हिंदूज अभी भी एलाइनेटेड फील कर रहे थे, अभी भी निरंकारीज थे पूरे पंजाब में, जो लिविंग गुरु के बारे में चर्चा करते थे, जिनको अकाली दल बहुत हेट करता था, क्योंकि वो कहते थे कि भाई देखो हम लोग तो गुरुद्वारे को कंट्रोल कर रहे हैं और गुरुद्वारे में हम ट्रू सिखिज्म को फॉलो कर रहे हैं, और सिखिज्म का प्रिंसिपल सबसे बड़ा ये है कि you can not have a living guru. So you know the problem in Punjab as a province or the problem in this entire region as a province was, the Pepsu region was, कि जो सिख थे कहीं ना कहीं उनके जो हिस्टोरिकल ग्रीवेंसेस हैं, हिंदूज जो उनके हिस्टोरिकल ग्रीवेंसेस हैं, और ये जो सिखों के अंदर निरंकारियों के साथ एक हिस्टोरिकल ग्रीवेंस था, ये रिजॉल्व नहीं हुआ था। सो आप समझने की कोशिश कीजिए कि there were seeds of problems and grievances which were unresolved even after independence.
अब प्रॉब्लम सबसे बड़ी पता है क्या हुई? प्रॉब्लम सबसे बड़ी ये हुई कि जब हम लोगों ने इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंस गेन किया, तो इंडिपेंडेंस गेन करने के बाद फ्रेंड्स ये हुआ कि ये जो सिखों को स्पेसिफिक प्रिविलेजेस ब्रिटिशर्स ने दिए थे उस समय कि भाई उनको पोस्ट्स रिजर्व करके आर्म्ड फोर्सेस में दी जाती थी या उनको लैंडलॉर्ड क्लास बना के एक तरीके से रखा जाता था, ये सारे प्रिविलेजेस जो हैं छीन लिए गए post independent government of India ने। अब जब post independent government of India ने ये सारे प्रिविलेजेस छीन लिए उनसे, तो इसके बाद क्या हुआ? तो सिखों के अंदर एक वॉइड आने लग गया, और वॉइड ये आने लग गया कि भाई हिंदूज जो थे उन्होंने पार्टीशन ऑफ the country करके इंडिया बना लिया, हिंदुस्तान बना लिया। जो मुसलमान थे उन्होंने पार्टीशन करके पाकिस्तान बना लिया, तो सिखों को पार्टीशन से क्या मिला? तो अब आप देखिए कि पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया में एक सेगमेंट ऑफ पंजाब में, एक segment of population of Punjab में एक ऐसा थॉट डेवलप होना शुरू कर होने लग गया कि what did the Sikhs get out of the partition. और इनमें कई लोग ऐसे भी थे कि भाई हमें तो अपना एक सेपरेट सूबा और प्रोविंस भी नहीं मिला, हम तो जो अकाली दल वाले बोल रहे थे कि ये खालिस्तान का ही यार प्रोविंस है, तो इनको तो वो भी नहीं मिला। तो you know यहाँ पर मैं जो आपको बार बार बेटा पॉइंट बताने की कोशिश कर रहा हूँ in all these thoughts that I am giving you is कि there were many problems in Punjab which remained unaddressed. और जैसा हम लोग जानते हैं कि because these problems will remain unaddressed, so what will happen is your adversaries will only nurture these problems and fault lines to destabilize you. And Punjab में प्रिसाइसली यही चीज़ हुई। तो यहाँ पर अब आपको ये समझना है कि पहले तो ये सारे ग्रीवेंसेस प्रेजेंट थे। 1965 इंडिया पाकिस्तान की वॉर के दौरान जब पंजाबीज़ ने, पंजाब के पॉपुलेशन ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की आर्म्ड फोर्सेस की बहुत मदद करी पाकिस्तान को काउंटर करने में, तो as a gift to the people of Punjab for their you know valour, for their participation and for their support to the government and also to the support to the armed forces to fight the adversary called Pakistan, 1966 में पंजाब को एक तरीके से सेपरेटली क्रिएट कर दिया गया। एक हरियाणा बन गया, एक पंजाब बन गया, हिमाचल के थोड़े से एरियाज उनके पास चले गए। जो पेप्सू का पार्ट था उसको तोड़ के इवेंचुअली एक पंजाब बना दिया गया। पर फ्रेंड्स जब ये पंजाब बन भी गया, अब आप फिर सोचो कि पंजाब एक 1966 में जब एक इंडिपेंडेंट स्टेट बना तो सबसे पहले तो अकाली दल ने बोला कि भाई देखो हमारी विक्ट्री हो गई, हम तो 1950 से यही बोल रहे थे कि हमारे को तो एक सेपरेट सूबा चाहिए, हमारे को एक सेपरेट प्रोविंस चाहिए। तो अकालियों की तो एकदम जो है मार्केट में इज्जत भी बढ़ गई और लोगों ने भी बोला कि हाँ यार अकाली तो नो डाउट पिछले 16 साल से एक सेपरेट सूबा मांग ही रहे थे। तो ये देख के कांग्रेस पार्टी जो थी, जो सेंटर में थी उस समय, उसको बड़ी इनसिक्योरिटी हुई और उसको ये इनसिक्योरिटी होने लग गई कि यार ये तो हमने पंजाब क्रिएट किया as a gift for the Punjabi people and इसका सारा का सारा एडवांटेज जो है वो क्रेडिट जीवी ले गए। और क्रेडिट जीवी यहाँ पर उस समय के कौन थे? वो थे अकाली दल। वो अकाली दल वालों ने फोटोएं लगानी लग दी, thank you thank you कर करके। तो होने क्या लगा, इस पूरे प्रोसेस को टैकल करने के लिए उस समय एक तरीके से कांग्रेस पार्टी ने जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में और सेंट्रल गवर्नमेंट में थी, उसने कंसेप्चुअलाइज करना शुरू कर दिया एक बहुत important point, and that started happening in 1966 only in the form of green revolution. तो उन्होंने सोचा कि ये जो अकाली दल है जो एक यूफोरिया में बिलीव कर रहा है और एक तरीके से पूरे थॉट प्रोसेस को इस तरीके से मैनिपुलेट कर रहा है कि भाई पंजाबी सूबा जो है वो कांग्रेस ने नहीं, वो तो हमारी वजह से बना, उसको ब्रेक करने के लिए कहीं ना कहीं कांग्रेस ने कंसेप्चुअलाइज किया एक ग्रीन रेवोल्यूशन की स्ट्रैटेजी। तो ग्रीन रेवोल्यूशन की स्ट्रैटेजी से क्या हुआ कि ग्रीन रेवोल्यूशन में आइडिया ये था कि भाई जो रिच फार्मर्स हैं, जो कि ऑलरेडी एक अपर क्लास वाली सोसाइटी थी, वो एक तरीके से टेक्नोलॉजी के इनपुट्स लेके एग्रीकल्चर कर ले। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखो, कांग्रेस चाहती थी कि भाई हमारे जो एलिमेंट्स हैं जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको बेनिफिट मिल जाए, पर प्रॉब्लम क्या थी फ्रेंड्स? प्रॉब्लम ये थी कि जब ग्रीन रेवोल्यूशन लॉन्च भी हुआ और उसमें टेक्नोलॉजी बेस्ड एग्रीकल्चर करना था तो उसको तो केवल रिच फार्मर अफोर्ड कर रहा था। पुअर फार्मर जो थे, जो अकाली दल के पार्ट थे, they were not in a position to basically gain benefit out of it. तो सोसाइटी में इनइक्वालिटी और बढ़ने लग गई, और इस इनइक्वालिटी के बढ़ने के कारण क्या हुआ कि इकोनॉमिक ग्रीवेंसेज और बढ़ी। हिंदूज ऑलरेडी अलाइनेटेड फील कर रहे थे, सिखों और निरंकारियों के बीच में क्लैश ऑलरेडी चल रहा था। इकोनॉमिक इनइक्वालिटी की वजह से सीड्स ऑफ इकोनॉमिक डिस्क्रिमिनेशन और आने लग गया। तो ये जो सारी चीज़ें पंजाब में कंटिन्यूड रहीं एक तरीके से प्री ब्रिटिश एरा से लेके ब्रिटिश एरा के दौरान and then subsequently even after independence, इसको फिर ग्रेजुअली नाइनटीन सेवेंटीज़ एंड एटीज़ में हमारे एडवर्सरीज ने, अमेरिका ने और पाकिस्तान ने मिल के पूरा, जो हम सिक्योरिटी इश्यूज में पूरा डिटेल में पढ़ते हैं फिर बाद में, जो हमें यहाँ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, उन्होंने फिर ये पूरे नैरेटिव्स बनाए कि भाई जो सिख हैं उनके इंटरेस्ट आर्टिकुलेट तभी होंगे जब उनको एक खालिस्तान मिलेगा, और वो खालिस्तान जो है वो वो स्टेट होगा जो इंडिया का पार्ट ही नहीं होगा। तो अब आप समझ रहे हैं कि अकाली दल का जो आइडिया ऑफ खालिस्तान था कि एक खालिस्तान हमें मिल जाए, एक सेपरेट सूबा of you know province, separate सूबा और प्रोविंस मिल जाए which will be a part of India only, तो वो तो 1966 में अचीव हो गया था। पर बाकी क्योंकि ग्रीवेंसेज जो थी वो अनएड्रेस थी, तो इस कारण से जो सोसाइटी में एक केओस था और फ्लक्स था, उसको हमारे एडवर्सरीज ने चैनलाइज करके एक नैरेटिव बनाया कि भाई सिखों को एक तरीके से जस्टिस तभी मिलेगा जब कहीं ना कहीं एक तरीके से सिख इकट्ठे होके अपने आप को भारत से तोड़ेंगे। तो देखिए यहाँ पर पूरी की पूरी नाइनटीन सेवेंटीज़ और एटीज़ में जो नैरेटिव बने पंजाब में, वो नैरेटिव रीजनलिज्म को सपोर्ट करने के लिए हमारे एडवर्सरीज ने ऐसे बनाए कि एक जगह पर हमारे एडवर्सरीज बोल रहे थे कि देखिए आप जो हैं सिखों को इकट्ठा करके उनको सेपरेट कर दीजिए इंडिया से। आधे सिख बोल रहे थे कि भाई सेपरेट काय को होना, जब अपने को एक अलग प्रोविंस मिल गया उस प्रोविंस में अपने इश्यूज़ को रिजॉल्व कर लेंगे हम लोग अपने आप। और एक सेगमेंट था तीसरा सोसाइटी में जो कह रहा था कि नहीं, सेपरेटिज्म से ही काम बनेगा।
तो ये जो रीजनलिज्म की टेंडेंसीज दिखी, तो ऑब्वियस ही बात है क्योंकि यहाँ पर हमारे एडवर्सरीज ने हमारी फॉल्ट लाइंस को एक्सप्लॉइट करके एक तरीके से सेसेशनिज्म को प्रमोट करा, टेररिज्म को प्रमोट करा, तो इसका सबसे पहली स्ट्रैटेजी जो थी काउंटर करने की, वो ऑब्वियस ही बात है एक सिक्योरिटी सेंट्रिक स्ट्रैटेजी थी। तो सिक्योरिटी ऑपरेशंस होते हैं, इसमें operation blue star, operation wood rose, operation black thunder, बहुत सारे ऑपरेशंस होते हैं which we study in security issues. But eventually by 1990s जब ये सिक्योरिटी ऑपरेशंस खत्म हुए, the people of Punjab realise कि see violence is no solution, and as a result of which the government of India also began to shift their gears and then brought in the same doctrine of social justice. तो आज की डेट में पंजाब में जो ये रीजनलिज्म की टेंडेंसी है ये ऑलमोस्ट फिनिश्ड है। इसीलिए हम लोग सिक्योरिटी इश्यूज में भी जब पढ़ते हैं पंजाब को, हम यही बात बोलते हैं कि आपका एडवर्सरी जो है ये सेपरेटिज्म की टेंडेंसी को रिवाइज, रिवाइव कर सकता है, पर आज पंजाब के लोग इस नैरेटिव को कभी सपोर्ट नहीं करते, क्योंकि पंजाब के लोग इस थ्री डेकेड्स ऑफ वायलेंस के बाद समझ चुके हैं कि भाई हमारा जो सोल डिमांड था वो था एक separate speaking Punjabi speaking population के लिए एक सूबा, a province, which they have got. हाँ, अब जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है एक डेवलपमेंटल डेफिसिट पंजाब का। तो मैंने आपको जैसा पहले भी बताया है कि when a region demands development, that demand for development does not tantamount to regionalism. तो रीजनलिज्म की टेंडेंसी जो पंजाब में आई वो हमारे एडवर्सरीज की वजह से आई। एंड आई होप नाउ अब आपको ये समझ आ गया होगा कि इन एडवर्सरीज की वजह से जो ये प्रॉब्लम को सपोर्ट किया गया, उस प्रॉब्लम को हम लोगों ने एक तरीके से doctrine of social justice, economic empowerment, political development of the society along with developmental initiatives के तहत हम लोगों ने टैकल करा है और अभी भी कर रहे हैं। So it's an ongoing process, like in Kashmir it's an ongoing process. So article 370 का एब्रोगेशन जैसे कश्मीर में एक ऑनगोइंग एक्टिविटी थी, इसी तरीके से पंजाब में डेवलपमेंटल डेफिसिट को एड्रेस करना, लोगों तक विकास पहुंचाना, डेवलपमेंट के बेनिफिट्स पहुंचाना, पॉलिटिकली इंटीग्रेट करना is an ongoing process. But this is how we have tackled the entire problem of Punjab. So I hope इस वीडियो से आपको इस चीज़ की कंप्लीट क्लैरिटी हो गई होगी। Thank you.